तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हो sab KI KHABAR। आज के एपिसोड में हुआ ये है कि अली इबलीस के मस्कारा शैतान और कठपुतली को पकड़ने के लिए गया है। वह पहले तो उसे वहां जाने पर कोई दिखा नहीं, पास एक पत्थर पे हाथ रखने पर वह शैतान सामने आ जाता है। अब अली को उसकी कमजोरी पता करनी थी तो अली पाना दिमाग चलकर उसकी कमजोरी पता करता है। मारकर शैतान की ताकत उसकी हंसी होती है। जब वह शैतान हंसता है तब उसकी मुंह से ऐसी गैस निकलती है जिसको सूंघने से किसी की भी हंसी नहीं रुकती और वह हंसते हंसते मर जाता है। फिर अली अपनी हंसी पे काबू पाके नफी की दी हुई गोंद से अली उस शैतान के होठों को चिपका देता है और उससे कैद कर देता है। मास्करे को पढ़ने के बाद अली कठपुतली को पड़कने के लिए उसे बुलाता है। कठपुतली की रस्सियां अली की शमशीर से भी ज्यादा ताकतवर होती है। फिर अली कठपुतली को उसी की रस्सियों की मदद से कठपुतली को कैद कर लेता है। और दूरी ओर सिमसिम अली के कहने पर मर्जीना को ढूंढती है। उस लाल दरवाजे के पीछे सिमसिम को मर्जीना मिल जाती है। एक बार तो सिमसिम उसे मार का सोचती है, पर उसे अली की बात याद आ जाती है कि अगर उसकी मर्जीना को कुछ भी हुआ तो अली पहले सिमसिम को खत्म कर देगा। उसके बाद सिमसिम मर्जीना को नहीं मरती पर उससे इबलीस के खिलाफ बड़खा देती है। सिमसिम मर्जीना से पूछती है कि इबलीस को सिमसिम की मोहब्बत क्यों नहीं दिखती, पर मर्जीना उससे कहती है कि जहां इज्जत नहीं होती वहां मोहब्बत नहीं होती है। इबलीस ने कभी सिमसिम की इज्जत नहीं की। इस तरह मर्जीना सिमसिम को बड़खा देती है। और दूसरी ओर अम्मी दरीबा बड़े कोतवाल और नफी के जादुई पत्थर देती है मीनारों की नींव में रखने के लिए, जिससे वह उन मीनारों को एकदम से ही तबाह कर दे। पर यह करते समय नफी एक आंख वाले शैतान से पकड़ा जाता है। कल के एपिसोड में अली और उसकी अम्मी इबलीस के एक और शैतान जिसके पास इबलीस की आधी काली ताकतें हैं उससे कैद करने के लिए जहन्नुम में जाएंगे।